नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके चैनल Pharmacy Point में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको पता है कि हम डेली फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, जिससे आने वाली सभी अपडेट्स आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों जो यूनिट हमने आज फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी में लिया है, ये फार्माकोलॉजी और टॉक्सिकोलॉजी की सबसे बड़ी यूनिट है दोस्तों। और इसके अंदर कहा जाए तो इसके अंदर टोटल सत्रह चैप्टर दिए गए हैं, जिसमें से कि दोस्तों आज हम तीन से चार चैप्टर का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करने वाले हैं। तो आप यहाँ पर इस यूनिट का नाम देख सकते हैं कीमोथेरेपी। तो दोस्तों what is chemotherapy, अगर आपको पता हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ कि कीमोथेरेपी क्या होती है। तो दोस्तों मैंने पहले मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दोस्तों मैंने जब आपका फार्माकोलॉजी का स्टार्ट किया था तो मैंने आपको बताया था कि what is chemotherapy. तो दोस्तों जब हम किसी भी केमिकल एजेंट्स का यूज करते हैं किसी भी बीमारी को ठीक करने के लिए, डिजीज़ को ठीक करने के लिए, तो इसी को हम कहते हैं कीमोथेरेपी। और हमारा कीमोथेरेपी जो वर्ड है ये हमारा कैंसर में भी यूज किया जाता है। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। और दोस्तों जो भी न्यू सब्सक्राइबर ज्वाइन हुए हैं वो प्ले लिस्ट में जाकर सभी वीडियो के पार्ट्स दोस्तों या फिर वो दूसरे सब्जेक्ट के टॉप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की वीडियो वहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं और पहला सवाल देखते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन आ चुका है कि treatment of disease with chemical agents is called. तो दोस्तों जैसा कि मैंने जैसा कि मैंने आपको बताया है कि अगर हम केमिकल एजेंट से किसी भी बीमारी को ट्रीट करते हैं तो उसे हम कीमोथेरेपी कहते हैं। तो हमारा जो पहला ऑप्शन है यहाँ पर कीमोथेरेपी, बाकी आपको फार्माकोलॉजी, टॉक्सिकोलॉजी और थेराप्यूटिक्स क्या होता है इसके बारे में मैंने फार्माकोलॉजी की पहली मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वीडियो में मैंने आपको बता दिया है। तो अब चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। <clears throat> और यहाँ पर क्या पूछा है कि यहाँ पूछा है कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स इस। तो दोस्तों सबसे पहले आप एंटीबायोटिक्स क्या होते हैं, what is antibiotics, antibiotics का डेफिनेशन कमेंट बॉक्स में लिखें। और यहाँ पे आपको बताना है कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स क्या होती है। तो दोस्तों जो हमारे एंटीबायोटिक्स होते हैं इनको ब्रॉड स्पेक्ट्रम, नैरो स्पेक्ट्रम या फिर स्पेसिफिक नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स में डिवाइड किया गया है। तो दोस्तों ऐसे एंटीबायोटिक्स जो wide range of micro organism के अगेंस्ट काम करते हैं उन्हें हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं। और उनको दोस्तों हम ब्रॉड स्पे-, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स कहते हैं, यानी कि नंबर ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म पे ये वर्क करते हैं तो इनको हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं। तो इसमें दिया है टेट्रासाइक्लिन, पेनिसिलिन, एरिथ्रोमाइसिन और स्ट्रेप्टोमाइसिन। तो दोस्तों टेट्रासाइक्लिन जो है ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होता है। बाकी इसमें पेनिसिलिन, एरिथ्रोमाइसिन और स्ट्रेप्टोमाइसिन लिखा हुआ है। तो दोस्तों ये सभी नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स के एग्जाम्पल है, यानी कि ये दोस्तों किसी एक या फिर दो बैक्टीरिया के ऊपर ही काम करते हैं, लेकिन जो हमारा ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स है ये ढेर सारे बैक्टीरिया के अगेंस्ट काम कर सकता है। तो चलिए अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री हम देख लेते हैं।
तो यहाँ पर पूछा है कि antibiotics effective against either gram positive और gram negative bacteria is called. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको बताना है कि ऐसे एंटीबायोटिक जो सिर्फ या फिर तो ग्राम पॉजिटिव या फिर ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया पर ही वर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे एंटीबायोटिक को क्या कहते हैं? तो दोस्तों ऐसे एंटीबायोटिक को हम कहते हैं नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक। जी हाँ दोस्तों, जो हमारे ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होते हैं ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव दोनों टाइप के बैक्टीरिया के ऊपर काम कर सकते हैं, तो इसको हम ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक बोलते हैं। लेकिन अगर वो या फिर ग्राम पॉजिटिव या फिर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के अगेंस्ट ही काम कर रहे हैं तो उनको हम नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक बोलेंगे। यानी कि हमारा पहला वाला जो ऑप्शन है <clears throat> ये हमारा सही ऑप्शन है। तो अब चलिए इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं और यहाँ पूछा है कि antibiotics effective against gram negative bacteria. जी दोस्तों, आपको बताना है कि इसमें से कौन सा, इसमें से ऐसा कौन सा एंटीबायोटिक्स है जो केवल ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया पर वही वर्क करता है। तो यहाँ पर दिया है स्ट्रेप्टोमाइसिन और केनामाइसिन। तो स्ट्रेप्टोमाइसिन और केनामाइसिन दोस्तों ऐसे दो एंटीबायोटिक हैं जो ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के ऊपर वर्क करते हैं, यानी कि हमारा बोथ वन एंड टू जो का जो ऑप्शन है ये हमारा सही ऑप्शन है। तो चलिए अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर हम फाइव देख लेते हैं। तो यहाँ पूछा है कि एंटी फंगल एंटीबायोटिक्स is. यहाँ दोस्तों आपको ऐसा एंटीबायोटिक बताना है कि जो फंगल एजेंट पे काम करता है, यानी कि दोस्तों फंजाई पे काम करता है। तो यहाँ पे दिया है पेनिसिलिन, निस्टैटिन, एक्टिनोमाइसिन डी और एरिथ्रोमाइसिन। तो दोस्तों जो हमारा निस्टैटिन होता है, अगर आपने फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री के अंदर एंटी फंगल एजेंट वाला चैप्टर पढ़ा होगा तो वहाँ पे दोस्तों आपने पढ़ा होगा ग्रीसियोफुल्विन, हेमाइसिन, इसके अलावा एम्फोटेरिसिन बी और इसमें आपका हो गया निस्टैटिन। तो दोस्तों ये सभी एंटी फंगल एंटीबायोटिक्स होते हैं, यानी कि हमारा सेकंड वाला जो ऑप्शन है ये हमारा सही है कि anti fungal antibiotics is nystatin. और जो हमारा एक्टिनोमाइसिन दिया दोस्तों, इसको आपने एंटी नियोप्लास्टिक एजेंट में दोस्तों आपने इसको पढ़ा होगा, जिसका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मैंने फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में करवाया है, आप उसको प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो अब चलिए इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेते हैं और यहाँ पे पूछा है कि antibiotics that inhibit protein synthesis. जी हाँ दोस्तों, जो भी एंटीबायोटिक्स होते हैं इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है। कुछ एंटीबायोटिक जो होते हैं वो प्रोटीन सिंथेसिस को प्रिवेंट करते हैं दोस्तों, कुछ सेल वॉल सिंथेसिस को प्रिवेंट करते हैं, कुछ न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस को प्रिवेंट करते हैं। तो यहाँ पे लिखा है कि antibiotics that inhibit protein synthesis. तो आपको बताना है कि इसमें से ऐसा एंटीबायोटिक्स जो प्रोटीन सिंथेसिस को रोकता है, तो यहाँ पर दिया गया है क्लोरैम्फेनिकॉल, इसके अलावा tetracycline, erythromycin and all of the above. तो दोस्तों जो, जो हमारा यहाँ पे सही ऑप्शन है वो है ऑल ऑफ the above, यानी कि क्लोरैम्फेनिकॉल, टेट्रासाइक्लिन, एरिथ्रोमाइसिन का जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो क्या है कि वो वो प्रोटीन सिंथेसिस को प्रिवेंट करते हैं, रोकते हैं, उसको इनहिबिट करते हैं। तो ये इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है। तो अब चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन हम देख लेते हैं। तो यहाँ पूछा है कि शॉर्ट एक्टिंग सल्फोनामाइड, आपको बताना है कि इसमें से शॉर्ट एक्टिंग सल्फोनामाइड कौन सा है। तो यहाँ लिखा है सल्फाडाइजिन, सल्फामेथॉक्साजोल और सल्फोडॉक्सिम। तो दोस्तों जो आपका फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री है और आपका फार्माकोलॉजी है, ये दोनों बिल्कुल मिलता जुलता है, यहाँ पर आपको कोई ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा। तो या तो इसमें आपका शॉर्ट एक्टिंग सल्फोनामाइड जो है वो है सल्फाडाइजिन। इसके अलावा इसमें लिखा है सल्फामेथॉक्साजोल और इसमें लिखा है सल्फोडॉक्सिम। तो जो हमारा सल्फामेथॉक्साजोल है ये हमारा लॉन्ग एक्टिंग सल्फोनामाइड होता है और यहाँ पे लिखा है सल्फोडॉक्सिम। सॉरी दोस्तों, जो हमारा सल्फामेथॉक्साजोल है ये हमारा इंटरमीडिएट एक्टिंग सल्फोनामाइड होता है और जो हमारा दिया है सल्फोडॉक्सिम ये लॉन्ग एक्टिंग सल्फोनामाइड होता है। तो आ, आप इस बात को याद रखेंगे। तो चलिए अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट को हम देख लेते हैं। तो हमारे सामने क्वेश्चन नंबर एट आ चुका है और इसमें पूछा है कि sulphonamide have structural similarities to. जी हाँ दोस्तों, जो सल्फोनामाइड होते हैं इनकी स्ट्रक्चरल सिमिलैरिटी किससे होती है? तो दोस्तों इनकी स्ट्रक्चरल सिमिलैरिटी होती है पाबा से। और, और आप पाबा का फुल फॉर्म आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि what is meaning of PABA. तो दोस्तों बेसिकली क्या होता है कि जो भी बैक्टीरिया होते हैं इनको ग्रो करने के लिए फॉलिक एसिड नेसेसरी होता है, उनको फॉलिक एसिड चाहिए होता है। लेकिन जो हमारे सल्फोनामाइड हैं ये एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी भी इनका होता है और ये पैरा एमाइनो बेंजोइक एसिड के दोस्तों जो जो इनका स्ट्रक्चर होता है वो इसे मिलता जुलता है, तो ये उससे कम्पीट करते हैं और फॉलिक एसिड को बनने से रोकते हैं। इसकी वजह से दोस्तों इनके पास एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी प्रॉपर्टी होती है। तो जो हमारा यहाँ पे सही ऑप्शन है वो है पाबा, यानी कि sulphonamide have structural similarities to PABA, यानी कि पैरा एमाइनो बेंजोइक एसिड। तो चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर ना, क्वेश्चन नंबर नाइन हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर दिया है कि sulphonamide inhibit the synthesis of. तो दोस्तों मैंने आपको इसका आंसर भी बताया पहले वाले क्वेश्चन में कि जो सल्फोनामाइड है वो फॉलिक एसिड के सिंथेसिस को रोकते हैं, इनहिबिट करते हैं। तो जो हमारा यहाँ पे पहला ऑप्शन है वो दिया है फर्स्ट वाला, बाकी इसमें फॉलिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड और क्या लिखा है एलानिन लिखा है, इसका कोई मतलब नहीं है। तो sulphonamide inhibit the synthesis of folic acid. तो चलिए अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। और यहाँ पूछा है कि ट्राई में, इसमें पूछा है कि trimethoprim and cotrimoxazole is used in. दोस्तों ये बहुत ही फेमस कॉम्बिनेशन है और यहाँ पूछा है कि ट्राईमेथोप्रिम और कॉट्रीमोक्साजोल का कहाँ यूज किया जाता है। तो इसमें लिखा है कि urinary tract infection due to Escherichia coli. जी हाँ दोस्तों, अगर यूटीआई इन्फेक्शन हो गया है किसकी वजह से, ई कोलाई बैक्टीरिया की वजह से, तो इसका यूज किया जाता है। और यहाँ पे लिखा है रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन और यहाँ पर लिखा है gonorrhoea which is a sexually transmitted disease. तो इन तीनों डिजीज के अंदर दोस्तों हम ट्राईमेथोप्रिम और कॉट्रीमोक्साजोल का जो कॉम्बिनेशन है इसको हम यूज करते हैं, यानी कि ऑल ऑफ the above का जो हमारा ऑप्शन है ये हमारा सही ऑप्शन है। तो अब चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन हम देख लेते हैं।
और यहाँ पर दिया है कि नालिक किसमें पूछा है कि नैलिडिक्सिक एसिड is. तो दोस्तों जो हमारा नैलिडिक्सिक एसिड होता है ये इफेक्टिव होता है against gram negative bacteria like E coli, और जो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो है it work by inhibiting DNA replication. जी हाँ दोस्तों, ये डीएनए रेप्लिकेशन को रोकता है, इनहिबिट करता है, और जो इसका यूज है वो है urinary tract infection and bacillary dysentery के अंदर। तो ये सभी इसका दोस्तों स्टेटमेंट सही है। तो हमारा जो हमारा यहाँ पर सही आंसर है वो है ऑल ऑफ the above का। तो आप इस बात को याद रखेंगे कि nalidixic acid is effective against gram negative bacteria like E coli. It act by inhibiting DNA replication and it is used in UTI and bacillary dysentery. तो चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारे सामने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आ चुका है और आप इस बात को याद रखेंगे कि what is fluoroquinolones antibiotics. तो दोस्तों ये सभी फ्लोरोक्विनोलिन्स एंटीबायोटिक्स के एग्जाम्पल है, क्योंकि जो इनका स्ट्रक्चर होता है उसमें फ्लोरीन एटम होता है। तो देखिए आप यहाँ पे क्या लिखा है, ciprofloxacin, norfloxacin, levofloxacin and all of the above. तो दोस्तों जिनको भी थोड़ा सा मेडिसिन की जानकारी है उनको पता होगा कि ये सब एंटीबायोटिक्स हैं, सिप्रोफ्लॉक्सासिन, नॉरफ्लॉक्सासिन, लीवोफ्लॉक्सासिन। तो ये सभी फ्लोरोक्विनोलोन्स कैटेगरी के एंटीबायोटिक्स होते हैं। तो चलिए अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि फ्लोरोक्विनोलोन्स हैव, यानी कि जो फ्लोरोक्विनोलोन्स कैटेगरी के एंटीबायोटिक्स हैं इनका दोस्तों इनकी प्रॉपर्टीज क्या हो सकती है। तो यहाँ पर लिखा है कि फ्लोरीन इन their structure. आपको यहाँ देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, फ्लोरो लिखा है, इसका मतलब इसके अंदर फ्लोरीन होगा, जाहिर सी बात है। और जो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो है, इसमें लिखा इनहिबिट एंजाइम डीएनए गायरेज। यहाँ दोस्तों जो यहाँ पर एक एंजाइम होता है डीएनए गायरेज, ये इसको इनहिबिट करते हैं, प्रिवेंट करते हैं, बोथ वन एंड टू। तो जो हमारा यहाँ पर सही ऑप्शन है वो है both one, both one and two, यानी कि फ्लोरोक्विनोलोन्स जो है इनके स्ट्रक्चर में फ्लोरीन होता है और जो इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो क्या है, इनहिबिट एंजाइम डीएनए गायरेज। तो चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हम देख लेते हैं। और यहाँ पर दिया है कि फर्स्ट जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स आर, तो आपको बताना है कि इसमें से फर्स्ट जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स कौन सा है। तो दोस्तों सिप्रोफ्लॉक्सासिन, लीवोफ्लॉक्सासिन, लोमीफ्लॉक्सासिन और मॉक्सीफ्लॉक्सासिन। तो इसमें आपका लीवोफ्लॉक्सासिन, लोमीफ्लॉक्सासिन और मॉक्सीफ्लॉक्सासिन जो है ये आपका सेकेंड जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स एंटीबायोटिक्स है, लेकिन सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो है ये आपका फर्स्ट जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स एंटीबायोटिक्स है। तो आप इसको अपने नोटबुक में लिख लेंगे। तो चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हम देख लेते हैं। तो यहाँ पूछा है कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन यूजेस आर, यानी कि सिप्रो सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो कि क्या है, जो कि फ्लोरोक्विनोलोन्स एंटीबायोटिक्स है, इसका यूज कहाँ होता है? तो देखिए यहाँ पे यूटीआई लिखा है, यानी कि urinary tract infection gonorrhoea which is a sexually transmitted disease, और टाइफॉइड फीवर के अंदर भी इसका यूज करते हैं हम। तो यानी कि जो हमारा ऑल ऑफ the above का ऑप्शन है ये हमारा सही ऑप्शन है कि ये सभी सिप्रोफ्लॉक्सासिन एंटीबायोटिक्स के यूजेस हैं। तो चलिए अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 16 हम देख लेते हैं और यहाँ पे पूछा है कि पेनिसिलिन ऑब्टेन फ्रॉम, यानी कि पेनिसिलिन हमें कहाँ से मिलती है। <coughs> तो यहाँ दिया है कि इसमें आप देखिए Penicillium notatum, Penicillium chrysogenum, both one and two and none of the above. तो दोस्तों जो हमारा पेनिसिलिन एंटीबायोटिक है इसको हम पेनिसिलियम नोटेटम और यहाँ पर लिखा है पेनिसिलियम क्राइसोजेनम से ऑब्टेन करते हैं। तो हमारा बोथ वन एंड टू का जो ऑप्शन है ये हमारा सही ऑप्शन है, यानी कि पेनिसिलियम नोटेटम और पेनिसिलियम क्राइसोजेनम जो है ये सोर्स हैं पेनिसिलिन एंटीबायोटिक्स के। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 हम देख लेते हैं और यहाँ पे लिखा है कि बेंजाइल पेनिसिलिन आर। तो दोस्तों जो हमारा बेंजाइल पेनिसिलिन होता है ये बैक्टीरियासाइडल होता है, यानी कि ये बैक्टीरिया को किल करता है। और दोस्तों ऐसे एंटीबायोटिक जो बैक्टीरिया की ग्रोथ को प्रिवेंट करते हैं लेकिन उसको किल नहीं करते हैं उसे हम बोलते हैं बैक्टीरियोस्टैटिक। और इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसमें लिखा है act by inhibiting bacterial cell wall. जी हाँ दोस्तों, जो भी बैक्टीरिया होता है उसके सेल वॉल को ये बनने नहीं देता है। और ये एक नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है, मतलब ये केवल एक या फिर दो बैक्टीरिया के अगेंस्ट ये वर्क करता है। तो जो हमारा यहाँ पर सही ऑप्शन है वो है ऑल ऑफ the above का। तो अब चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 हम देख लेते हैं और यहाँ पूछा है कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम, इस, इसमें पूछा है कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम पेनिसिलिन is. तो दोस्तों ये सभी ब्रॉड स्पेक्ट्रम पेनिसिलिन के एग्जाम्पल है, एम्पीसिलिन, एमॉक्सिसिलिन और इसमें लिखा है टेलैम्पिसिलिन। तो एम, आपका हो गया एम्पीसिलिन, एमॉक्सिसिलिन और टेलैम्पिसिलिन जो है ये सभी ब्रॉड स्पेक्ट्रम पेनिसिलिन है, यानी कि हमारा फोर वाला जो ऑप्शन है ये हमारा सही ऑप्शन है। तो चलिए अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 हम देख लेते हैं और यहाँ पर आ चुका है कि मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक। तो आपको बताना है कि इसमें से मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स कौन सा है। तो जो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं। यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर दिया है पेनिसिलिन और इसमें दिया है सिप्रोफ्लॉक्सासिन और इसमें दिया है एरिथ्रोमाइसिन और इसमें दिया है एम्पीसिलिन। तो दोस्तों अब इसमें से पेनिसिलिन तो आपका होगा नहीं, और जो हमारा सिप्रोफ्लॉक्सासिन है ये कौन सा एंटीबायोटिक है, ये फ्लोरोक्विनोलोन एंटीबायोटिक्स है, एम्पीसिलिन भी नहीं होगा। तो हमारा एरिथ्रोमाइसिन का जो हमारा ऑप्शन है ये हमारा सही है कि जो हमारा एरिथ्रोमाइसिन है ये मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स यानी कि मैक्रोलाइड कैटेगरी का एंटीबायोटिक्स है। तो हमारा तीसरा वाला जो ऑप्शन है हमारा सही ऑप्शन है। तो अब चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 20 हम देख लेते हैं। तो यहाँ दिया है कि स्टेटमेंट ट्रू रिगार्डिंग एरिथ्रोमाइसिन। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है regarding to erythromycin antibiotics which is a macrolide antibiotics. तो यहाँ पर लिखा है कि सोर्स स्ट्रेप्टोमाइसिस एरिथ्रस। जी हाँ दोस्तों, जो हमारा एरिथ्रोमाइसिन एंटीबायोटिक्स है, इसका दोस्तों जो इसका सोर्स है वो है स्ट्रेप्टोमाइसिस एरिथ्रस। और यहाँ पे लिखा है कि इफेक्टिव अगेंस्ट स्ट्रेप्टोकोकाई, और यहाँ पे लिखा है Haemophilus influenzae and Corynebacterium diphtheriae और यूज इन डिप्थेरिया। तो दोस्तों ये सभी स्टेटमेंट सही हैं विथ रिगार्डिंग टू एरिथ्रोमाइसिन, यानी कि हमारा ऑल ऑफ the above का जो ऑप्शन है वो हमारा सही है कि सोर्स ऑफ एरिथ्रोमाइसिन क्या है, स्ट्रेप्टोमाइसिस, स्ट्रेप्टोमाइसिस एरिथ्रस, और इसके अलावा इफेक्टिव किस पे होता है, स्ट्रेप्टोकोकाई, हीमोफाइलस इन्फ्लुएंजी और कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थेरी पे, और इसका यूज हम डिप्थेरिया के ट्रीटमेंट में भी करते हैं। तो चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 देख लेते हैं। और यहाँ पर क्या पूछा है कि न्यू मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स आर, तो आपको बताना है कि इसमें से न्यू, न्यू मैक्रोलाइड कैटेगरी के एंटीबायोटिक्स कौन सी हैं। तो यहाँ पर लिखा है पेनिसिलिन, और यहाँ पर लिखा है एमॉक्सिसिलिन, ऑफ्लॉक्सासिन और एजिथ्रोमाइसिन। तो दोस्तों जो हमारा एजिथ्रोमाइसिन है ये हमारा न्यू मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स है। इसके अलावा दोस्तों क्लैरिथ्रोमाइसिन भी जो हमारा होता है ये न्यू मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स का एग्जाम्पल होता है। तो अब चलिए इसके बाद <coughs> इसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पूछा है कि एमाइनोग्लाइकोसाइड स्ट्रेप्टोमाइसिन, तो आपको बताना है कि इसमें से एमाइनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी की एंटीबायोटिक्स कौन सी है। तो यहाँ पे दिया है स्ट्रेप्टोमाइसिन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ऑफ्लॉक्सासिन और पेनिसिलिन। तो दोस्तों जो एमाइनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स है वो होता है स्ट्रेप्टोमाइसिन। इसके अलावा इसके एग्जांपल है केनामाइसिन, जेंटामाइसिन, एमिकासिन, नियोमाइसिन जो है ये सभी एमाइनोग्लाइकोसाइड कैटेगरी की एंटीबायोटिक्स हैं। तो इस-, तो आप यहाँ पर देखिए aminoglycoside antibiotics are streptomycin, kanamycin, gentamicin, amikacin, neomycin जो है ये सभी एमाइनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स होती हैं। तो अब चलिए इसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 23। और यहाँ पर क्या पूछा गया है कि drug of choice in the treatment of tuberculosis. यहाँ दोस्तों ट्यूबरकुलोसिस के ट्रीटमेंट में ड्रग ऑफ चॉइस यानी कि किस ड्रग का हम यूज करते हैं, तो यहाँ पर दिया स्ट्रेप्टोमाइसिन, सल्फोनामाइड, टेट्रासाइक्लिन और निस्टैटिन। तो दोस्तों अगर आपने एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग वाला चैप्टर पढ़ा होगा फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री के अंदर तो आपने वहाँ पर स्ट्रेप्टोमाइसिन का नाम पढ़ा होगा। तो drug of choice in the treatment of tuberculosis is streptomycin, यानी कि हमारा पहला वाला जो ऑप्शन है ये हमारा सही ऑप्शन है। तो इसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर 24 देख लेते हैं। और यहाँ दिया है कि सिफेलोस्पोरिन्स एंटीबायोटिक्स is, तो दोस्तों सिफेलोस्पोरिन भी एक कैटेगरी होता है एंटीबायोटिक्स का, तो आपको बताना है कि इसमें से सिफेलोस्पोरिन कैटेगरी की कौन सी एंटीबायोटिक्स है। तो यहाँ पर दिया है सिफेलैक्सिन, सिफाजोलिन और सेफोटॉक्सिम। तो दोस्तों जो भी एंटीबायोटिक्स का नेम सी से स्टार्ट होता है वो आप समझिए कि सिफेलोस्पोरिन कैटेगरी की एंटीबायोटिक्स होती है। तो यहाँ पर लिखा है सिफेलैक्सिन, सेफाजोलिन और सेफोटॉक्सिम, तो ये सभी सिफेलोस्पोरिन एंटीबायोटिक्स होते हैं, यानी कि ऑल ऑफ the above का हमारा ऑप्शन है, ये हमारा सही ऑप्शन है। तो अब चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं। और बेसिकली इसके अंदर ज़्यादा ऑप्शन नहीं दिया गया, मैंने एक ही ऑप्शन इसमें लिखा है। इसमें लिखा है कि सिफेलोस्पोरिन ऑब्टेन फ्रॉम। जी हाँ दोस्तों, जो हमारा सिफेलोस्पोरिन कैटेगरी का एंटीबायोटिक है, इसको हम कहाँ से ऑब्टेन करते हैं? तो जो इसका सोर्स है वो क्या है, वो है सिफेलोस्पोरियम एक्रीमोनियम। तो आप इस बात को याद रखेंगे कि source of cephalosporin antibiotics are Cephalosporium acremonium. तो दोस्तों अब इसके बाद जो चैप्टर इस यूनिट के अंदर छूट गए हैं उसकी वीडियो शाम को आएगी। तो दोस्तों जो ये आपका यूनिट है, अब इस दोस्तों ये आपका तीन और इसका वीडियो आएगा तभी जाकर ये यूनिट कंप्लीट होगा। और इसके बाद जो भी यूनिट है दोस्तों वो सभी छोटे-छोटे यूनिट हैं। तो दोस्तों आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।